हेलो फ्रेंड, आज हम बिल्कुल चटपटा सा अलग तरह का स्वाद वाले रेसिपी लेकर आए हैं। हम चना दाल को चार घंटे के लिए सोख होने के लिए रख दिए थे, वो हो गया है। उसको अच्छे से धो के छान लिए हैं। एक मिक्सी की जार में डाल दिए हैं सारे चना को, चना दाल को। उसमें थोड़ा सा पानी और छः सात कलियाँ लहसुन की डाल दिए हैं। अब हम इसको बारीक पीस लेंगे, फिर आपको पेस्ट दिखाते हैं। ये पेस्ट तैयार हो गया, हम इसको एक बर्तन में निकालिए। ये देखिए पेस्ट। अब हम इसमें प्याज को ऐड करेंगे। ये हरी मिर्च है, इसको आप अपने अंदाज से डाल लें। अगर बच्चे खाते हो तो तीखा कम कर दें। ये प्याज का पत्ता है हरा वाला, उसको भी हम काट के इसमें ऐड किए हैं। और ढेर सारा धनिया पत्ती। धनिया पत्ती का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। आप मेरे वीडियो को लास्ट तक देखें, उसके बाद बताएं कि क्या हम बना रहे हैं। इसमें हम नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा खड़ा जीरा ऐड करेंगे। इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है इसमें। अभी हम नहीं बताएंगे कि हम क्या बना रहे हैं, आप लोग अनुमान लगाते रहें। तब देखिए पूरा पेस्ट को हम मिला लिए हैं और इसको हम फ्राई करना स्टार्ट कर दिए हैं। इसको क्या बोलते हैं, भजिया। आप मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट भी करें और बताएं कि ये भजिया कैसा लगा। व्रत करने के बाद ना कुछ चटपटा सा अलग तरह का खाने का मन करता है। अब तुरंत सब्जी, रोटी, पूड़ी, पराठा तो अच्छा नहीं लगता है, तो आप झटपट चना दाल का भजिया फ्राई कर लें, ये बहुत अच्छा लगेगा। फास्ट के बाद तो बहुत अच्छा लगता है। इसके साथ बस गरम-गरम चाय मिल जाए तो क्या कहना। इसको बनाने में कुछ मेहनत भी नहीं है। तीन चार घंटे पहले चना को फूलने के लिए डाल दें, उसके बाद इसको अच्छे से धो लें, बारीक मिक्सी में पीस लें। उसके बाद इसमें मसाला और धनिया पत्ती, मिर्ची, अदरक, जो कुछ भी इसमें आप डालना पसंद करते हो उसको डाल दें और अच्छे से मिक्स करके इसको फ्राई कर लें। कभी-कभी भजिया छानने के समय तेल में झाग हो जाता है तो उससे घबराना नहीं है, कोई-कोई तेल में हो जाता है। तो चलिए हम भजिया को इसी तरह से उलट-पुलट के गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। ये ऊपर से क्रिस्पी हो जाएगा तो इसको हम साइड करके निकाल लेंगे। इसको हाई फ्लेम पर ना बनाएं, कभी-कभी तेज़ कर सकते हैं पर ज़्यादा ना करें। तो अब ये भजिया फ्राई हो गया है, इसको हम एक बर्तन में निकाल ले रहे हैं।
साइड करके निकालने से सारा तेल उसी में रह जाता है। तो हम बाकी बचे भजिया को भी इसमें फ्राई कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हो गया है। तो इसी तरह हम सारे भजिए को छान लेंगे। बन के अब तैयार हो गया है। भजिया को आप खाएं, शाम के नाश्ते में खाएं, व्रत के बाद खाएं, जब मन करे खाएं, चावल दाल के साथ खाएं। आप भजिया को एंजॉय करें हर मौसम में। हमको तो कंट्रोल नहीं हो रहा है।